Hey hello and welcome guys to Spirit Sniper Gaming family. तो अगर आप लोग इस फैमिली के हिस्से नहीं हो, यानी अभी आप इस फैमिली से जुड़ना चाहते हो और इस चैनल में अभी नए हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइबर बटन को क्लिक कर लो एंड इस छोटी सी फैमिली का एक बड़ा सा हिस्सा बन जाओ। तो आज हम लोग बात करेंगे PMCO 2021। जी हाँ, कोरोना से अभी शायद से छुटकारा मिलेगा। तो, तो जो भी हो, आज हम लोग 2021 PMCO registration के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे कि ये रजिस्ट्रेशन के बाद आप लोग कैसे गेम खेलोगे, कहाँ खेलोगे, कितना पॉइंट इकट्ठा करना है, एटसेट्रा एटसेट्रा एंड एटसेट्रा। तो वीडियो का वेट और डिले ना करते हुए आप लोग को जल्दी से सब इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग रजिस्ट्रेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बहुत ही इजी है एंड सिंपल है एंड जो जैसा होता है रेगुलर इन लोग का PMCO का रजिस्ट्रेशन वैसा ही है। बट यहाँ पे एक बड़ा सा चीज़ मुझे दिखाई दिया, आप लोग अगर इंडिया से खेलना चाहते हो तो आप लोग नहीं खेल सकते, क्योंकि इंडिया का जो रीजन था इस बार PMCO 2021 से इंडिया रीजन को हटाया गया है, जहाँ पे आपको ऑप्शन ही नहीं मिलेगा इंडिया रीजन सिलेक्ट करने के लिए। बट बाकी देश सारे खेल सकते हैं जहाँ पे पबजी बैन नहीं है। तो इंडिया वालों प्लीज़, गवर्नमेंट अगर छोड़ दिया तो मे बी ये ऑप्शन आ जाएगा और हम लोग फिर से रजिस्टर कर सकते हैं, और दूसरा कोई मे बी प्रोसेस आएगा अगर रजिस्ट्रेशन हुआ तो PMCO में। बट फिलहाल के लिए इंडिया लोग PMCO 2021 में रजिस्टर नहीं कर सकते। बाकी कैसे रजिस्टर करेंगे वो अभी मैं बता रहा हूँ।
तो गाइस हम लोग आ गए अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे। तो आप लोग मोबाइल से भी कर सकते हो, मैं यहाँ पे कंप्यूटर में मैं दिखा दे रहा हूँ क्योंकि वेब पेज था इसलिए मैं कंप्यूटर में कर रहा हूँ। तो आप लोग को पहले जाना इस वेबसाइट पे, जो ये जो वेबसाइट दिखाई दे रहा है ये वेबसाइट पे, इसका, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन में नहीं जाना चाहते तो गूगल में बस PMCO twenty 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 one search कीजिए, उसका पहला वाला लिंक एकदम ये वाला आएगा। तो यह है इसका होम पेज एकदम। इस होम पेज में आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए आपको प्राइस लिखा हुआ है कितना ज़्यादा जो इंडिया नहीं खेल पाएगा, बहुत बुरा लगता है यार। चलो जो भी हो, आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर पाओगे, यहाँ पे देखो रजिस्ट्रेशन का जो लिंक और एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है, तो नीचे में आपको देखो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का फॉर्म टाइप एक है इतना बड़ा सा, तो इस फॉर्म को पूरा फिलअप करना है। तो आप भागो मत, पहले सुन लो क्या करना है इस फॉर्म पे। तो यहाँ पे तो आपको पहले लिखना पड़ेगा आपका टीम नेम, जो टीम नेम आप देना चाहते हो वहाँ पे लिख देना। हाँ दोस्तों, ये टीम नेम ऐसा टीम नेम होना चाहिए जो आपका क्रू नेम है, यानी crew name and team name same होना चाहिए, वरना प्रॉब्लम हो सकता है। तो crew name and team name जो है यहाँ पे डाल दो। फिर आपका रजिस्ट्रेशन रीजन सिलेक्ट करना है, ये मेनली ऑटो सिलेक्ट हो जाता है, अगर ना हो तो आप यहाँ से देख लो ये आपका कौन सा रीजन है, आप सिलेक्ट कर लो। यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिया को उड़ा दिया गया, पहले यहाँ पे इंडिया रहता था बट यहाँ पे इंडिया भी नहीं है क्योंकि इंडिया लोग अभी ये रजिस्टर नहीं कर पाएंगे। बाकी सब देश यहाँ पे है, आपका देश जो है, आपका कंट्री जो है आप चूज़ कर लो। चूज़ करने के बाद आपको आना है नीचे की तरफ, जहाँ पे आपका टीम कैप्टन जो है उसका पहला नाम यहाँ पे देना पड़ेगा। दोस्तों वो नाम वही देना जो आपका पास जो वैलिड एक आईडी होगा उस आईडी की वाइज देना। जैसा आपके पास आधार हो सकता है, वोटर आईडी का, ड्राइविंग लाइसेंस, कुछ भी आपका जिस पे आईडी है, जो आईडी में जो नाम है वही दे दो। फिर यहाँ पे ईमेल दे दो, ये सब देना ही है। फिर आप आपका कैरेक्टर आईडी जो गेम जो इन गेम कैरेक्टर आईडी है उसको यहाँ पे देना है। तस्वीर में आप देख सकते हो कहाँ पे आपको इन गेम कैरेक्टर आईडी मिलेगा। उसके बाद आप अपना नेशनलिटी यहाँ पे सिलेक्ट कर लो एंड यहाँ पे डिस्कॉर्ड आईडी आपको देना है। डिस्कॉर्ड डिस्कॉर्ड आईडी आपको कैसे देना है ये भी मैं थोड़ी देर में बताता हूँ। उसके बाद आपको टीम मेंबर का सब नाम देना है, team number one two three four, और आप फिफ्थ भी सिलेक्ट कर सकते हो। सबका सेम है, कैरेक्टर आईडी आईडी और जो ड्राइविंग लाइसेंस आधार कार्ड में जो नाम रहेगा वो और नेशनलिटी सबका देना है। एंड अगर आप टीम मेंबर का पाँच यानी पांचवा भी आप सिलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे ये यस पे क्लिक करना। यस पे क्लिक करने के बाद इसको आपको लिखने देगा तो एंड लिख देना। एंड लिख, लिखने के बाद आपका बस ये दोनों जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इसमें बस एक दो दो टिक आउट करना है ऐसे एंड और एक बार इसको ऐसे, ये टिक आउट हो गया, इसको येलो कलर आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे सबमिट में क्लिक करना है। आप जब भी सबमिट में डन क्लिक करोगे तो आपका डन बोल के लिखा आ जाएगा। और हाँ दोस्तों, और एक बात यहाँ पे याद रखना, जो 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 टीम आप सिलेक्ट कर रहे हो यानी जिस टीम मेंबर्स आप सिलेक्ट कर रहे हो वो बस एक ही बार सिलेक्ट कर पाओगे। यानी यहाँ पे अगर किसी कैरेक्टर आईडी एक बार डाल दिया तो दूसरा टीम में वो कैरेक्टर आईडी नहीं जा सकेगा। और सेकेंड चीज़, क्रू मेंबर जो लोग हैं उनका ही नाम यहाँ पे देना, क्योंकि विदाउट क्रू मेंबर कोई भी ये गेम नहीं खेल पाएगा। मतलब कि आप पकड़ो चारों बंदे एक क्रू मेंबर जो है उसका नहीं लिए, दूसरे किसी का लिए और क्रू मेंबर अलग है, तो गेम आप नहीं खेल पाओगे। तो यहाँ पे उसी का नाम देना जो लोग क्रू मेंबर्स पे है, यानी क्रू मेंबर पहले सिलेक्ट कर लो फिर इसको बनाओ, तो ये आप लोग के लिए ईजी रहेगा।
तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि आप लोग खेलोगे कैसे। तो आप लोग को खेलने के लिए फ़िलहाल वेट करना पड़ेगा एक तारीख तक, क्योंकि एक से सात तक चलेगा क्वालिफायर राउंड। एक तारीख मतलब एक का फरवरी नॉट जनवरी, क्योंकि जनवरी का एक से तो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। तो आपको एक फर्स्ट फरवरी तक वेट करना पड़ेगा एंड फर्स्ट फरवरी से आप सेवेंथ फरवरी तक आप इन गेम क्वालिफिकेशन खेल सकते हो। अब क्वेश्चन आता है कि आप लोग को खेलना कहाँ पे है। तो आप लोग अगर अपना पबजी का लॉबी में आओगे तो आपका राइट हैंड कॉर्नर पे एकदम नीचे की तरफ एक एरो वाला साइन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करोगे तो आपको मिलेगा ई स्पोर्ट्स सेंटर बोल के। इस ई स्पोर्ट्स सेंटर में अगर आप लोग जाओगे तो वहाँ पे आपका जो क्लब ओपन है, I think अभी लॉक्ड है, मुझे तो फिलहाल नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि मेरा यहाँ पे बैन है, मैं इंडिया से हूँ सो यहाँ पे बैन है, बट आप लोग को दिखाई देगा क्योंकि आप लोग दूसरे कंट्री से हो गए तो आप लोग को दिखाई देगा। एंड वहाँ पे देखना जो क्लब ओपन का साइन, क्लब ओपन वाला साइन है और क्लब ओपन वाला ऑप्शन है वो अभी फ़िलहाल लॉक होकर रहेगा, बट एक तारीख को ये लॉक ओपन हो जाएगा एंड वहाँ पे ही जाके आपको गेम खेलना है। और एक बात दोस्तों, अभी के लिए यानी इन गेम क्वालिफिकेशन के लिए कोई भी पासवर्ड और कोई भी गेम आईडी नहीं आएगा, आपको वहाँ पे जाके ही गेम खेलना पड़ेगा, यानी उस ऑप्शन में जाकर। तो अब बात कर लेते हैं आप लोग को कितना मैचेस खेलने को मिलेगा एंड पॉइंट्स कितना इकट्ठा करने होंगे, कैसे पॉइंट कैलकुलेट होगा। तो सबसे पहले बात है आप लोग को सात दिन खेलना है, यानी एक से सात तारीख तक, यानी टोटल सेवन डेज ही आप लोग को खेलना है। एंड हर एक दिन आप लोग को चार मैच खेलने का मौका मिलेगा और ऐसे आपको हर एक दिन चार मैच, यानी आपको टोटल चार into seven equal to twenty eight game खेलना है। एंड हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो चार गेम एक दिन में होगा, यहाँ पे चार गेम में चारों मैप खेलने का मौका मिलेगा, यानी कि आप एक दिन में चारों मैप खेल सकते हो, एक दिन में एक मैप भी खेल सकते हो, बट एक बार ही मौका मिलेगा। अगर आप चारों मैच, चारों गेम खेलना चाहते हो तो आपको चारों गेम ही, चारों मैप ही खेलना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों अगर पॉइंट कैलकुलेशन में आते हैं तो हर एक मैप का सबसे ज़्यादा पॉइंट, यानी सबसे आपको टोटल सेवन गेम में सेवन गेम खेलना मिलेगा एक मैप का। तो उस सात गेम में जो हाईएस्ट दो पॉइंट रहेगा, जिस गेम में आप सबसे ज़्यादा पॉइंट कमाए हो, जो टॉप टू गेम रहेगा, उस पॉइंट को हिसाब किया जाएगा, यानी उस पॉइंट को ये लोग लेंगे। तो पकड़ लीजिए आप लोग इरांगेल में सात मैच खेल के टॉप टू में कुछ पॉइंट कमाए, फिर वीकेंडी में आप टॉप टू में सात मैच में टॉप टू में कुछ पॉइंट कमाए एंड बाकी सब सैनॉक एंड दूसरा मैप में ही ऐसे मीरामार में भी ऐसे आप जितना पॉइंट कमाएंगे, यानी टॉप टू हर एक मैप का लिया जाएगा। तो आपका जो सात मैच आप लोग खेलेंगे वहाँ से सात मैच से टॉप टू हर एक मैप का मैच लिया जाएगा। तो टोटल आप लोग को खेलना है ट्वेंटी एट गेम्स, जहाँ पे हर एक मैच का खेलना है सात गेम, और सात गेम में आपको टॉप टू मैचेस लिया जाएगा। एंड इस टॉप टू मैचेस लेके टोटल चार मैप का होता है top two plus four equal to आठ गेम्स। तो इस आठ गेम का टोटल पॉइंट मिला के जिन लोगों का हाई ऑफ गेम नंबर होगा उन लोग को मेल्स आएंगे कि आप लोग सिलेक्टेड हो गए हो क्लब ओपन के लिए एटसेट्रा जैसे आते हैं। एंड आप लोग अपना नाम भी देख सकते हो टॉप टू में अगर रहे तो, यानी टॉप हंड्रेड का वहाँ पे नेम शो कर, करता है आफ्टर the game, तो वहाँ पे आप लोग अपना का नाम भी देख सकते हो, आपका जो क्लैन है उसका नाम भी देख सकते हो। तो इसके बाद आ जाता है आप लोग को कितना पॉइंट कमाना होगा। तो दोस्तों फिलहाल तो ऐसा कोई फिक्स्ड पॉइंट्स टेबल नहीं है जिससे मैं बता सकूं कि आप लोग इतना कमा लो और इतना पॉइंट इकट्ठा कर लो तो आप एकदम परफेक्ट सिलेक्ट हो जाओगे। बट दोस्तों मैं ये कह सकता हूँ कि मैं मेरा जितना एक्सपीरियंस है इस क्लब ओपन में, तो मैं इससे ये कह सकता हूँ कि अगर आप लोग आ, कम से कम वहाँ पे आप लोग का रहेगा 64 बंदे, तो 64 बंदे के अंदर आपको 30 से 40 बंदे मारना पड़ेगा एंड गेम को जीतना पड़ेगा। अगर आप 30 से 40 बंदे मार देते हो एंड गेम को जीत लेते हो तो आपका नेम टॉप हंड्रेड में आ जाएगा। बट हाँ दोस्तों, यहाँ पे और एक बात, ऐसा चीज़ करना है आपको दोनों ये गेम में, यानी दोनों गेम में सात गेम का ऑफर आपको मिलेगा एक मैप के लिए। तो इसमें आपको दोनों गेम में ऐसा तीस से चालीस किल उठाना है एंड मैच को जीतना है, तो आपको मौका मिल सकता है। एंड एक मैप का बस दोनों गेम, यानी आपको चार मैच, चार, टोटल एट गेम में ऐसा परफॉर्मेंस देना है हर एक मैप का। समझ गए? अगर नहीं समझे फिर से मैं बताता हूँ, आपको टोटल आठ, सात मैच एक मैप का मौका मिलेगा, यानी आपको टोटल अट्ठाईस गेम खेलना है। इस अट्ठाईस गेम में टोटल टॉप एट गेम लिया जाएगा। यहाँ पे टॉप एट में भी डिफरेंस किया गया है। टॉप एट में आपको हर एक मैप का दो दो करके लिया जाएगा, ऐसे करके ये लोग टॉप एट काउंट करेंगे, ठीक है। यानी आपका, आप पकड़ लीजिए वीकेंडी में तीनों मैच, दो, फर्स्ट तीनों मैच में आपने फोर्टी पॉइंट्स कमाए, फोर्टी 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 करके, और इरेंगल में आप दोनों मैच, तीनों मैच में आप thirty eight thirty eight thirty eight करके कमाए, तो आपका क्या होगा, ये वीकेंडी का तीन मैच नहीं लेगा, वीकेंडी का दो मैच लेगा फोर्टी फोर्टी करके, एंड इरेंगल का दो मैच लेगा thirty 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 eight thirty eight करके, और वहाँ का वीकेंडी जो फोर्टी तीसरा मैच में ही था वो काउंट नहीं होगा। चलो अब भी समझ गए, अब अगर नहीं समझे तो क्या बोल सकते हैं, मेरे को भेज देना मेरा इंस्टाग्राम आईडी पे, यहाँ पे देखो नीचे में लिंक दिखाई दे रहा है, इस पे भेज के क्वेश्चन पूछ सकते हो, या एक काम कर सकते हो, यहाँ पे जो कमेंट बॉक्स है नीचे में देखो कमेंट बॉक्स, उस कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके भी मुझे पूछ सकते हो। हर एक सवाल का जवाब मैं ज़रूर से दूंगा, मैं देखता हूँ, हाँ लेट हो सकता है क्योंकि थोड़ा काम रहता है, बट ऑब्वियसली मैं हर एक सवाल का जवाब दूंगा। तो आपका अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो ज़रूर से मुझे पूछ लिया करो, एंड प्लीज़ पूछ लिया करो। और क्या बोल सकता हूँ, और इस वीडियो में और इतना कुछ बाकी नहीं है, मैंने तो सब बता दिया। मेरे से कुछ अगर छूट गया तो प्लीज़ मुझे पूछ लो, मैं बता ज़रूर से आप लोग को दूंगा। तो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे और एक नए फ्रेश एंड न्यू एपिसोड के साथ। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहो। एंड इंडिया वालों और इंडियन जो है गेमिंग, तो अभी तो फिलहाल कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट मुझे लगता है कुछ ना कुछ पबजी इंडिया करेगा या PMCO, ताकि इंडिया भी खेल पाए। तो देखते हैं, उसका भी इन्फॉर्मेशन इस चैनल में आ जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब कुछ कर दो। चलो मिलेंगे और एक नए वीडियो में, बाय बाय।